दोस्तों नमस्कार। तमाम मुद्दे सरकार के खिलाफ हैं, लेकिन सरकार बेफिक्र है। इस देश के भीतर विपक्ष राजनीतिक दलों को मुद्दे खोजने की जरूरत नहीं है। कमोवेश हर एक कदम पर ऐसे बड़े मुद्दे पड़े हैं जिन मुद्दों के आसरे इस देश की उस डगमगाती अर्थव्यवस्था और उसके भीतर की दरारों को कोई भी उठा सकता है और कह सकता है कि सरकार फेल है। फिर भी सरकार फेल होती क्यों नहीं है? और उन सब के नायक नरेंद्र मोदी हर बार पास क्यों हो जाते हैं? उनकी बेफिक्री इस रूप में चलती क्यों है? क्या भारत की लोकतांत्रिक परिस्थितियां मौजूदा वक्त में उन स्थितियों से अलग हटकर चल रही है जो इससे पहले चला करती थी? अब कोई करप्शन मायने नहीं रहता है। इस देश के भीतर में महंगाई मायने नहीं रखती है। मेडिकल क्षेत्र का इंफ्रास्ट्रक्चर चरमरा चुका है, लेकिन वह भी मुद्दा नहीं बनता है। व्यापारी लगातार परेशान है, माथे पर शिकन है, घाटा हो रहा है, बाजार व्यापार चल नहीं पा रहा है, लेकिन कोई फिक्र नहीं। इस देश का मध्यम वर्ग जिसके सामने मुश्किल इतनी बड़ी आ चुकी है कि पता नहीं आज नहीं कल वह बीपीएल ना हो जाए, यानी गरीबी रेखा से नीचे आकर खड़ा ना हो जाए। और मौजूदा वक्त में अर्थव्यवस्था के दायरे का सच यह है कि जो लोअर मिडिल क्लास है उसकी स्थिति वाकई गरीब वाली हो चली है। टैक्स बढ़ते चले जाएंगे लेकिन आह नहीं निकलेगी। हमें लगता है आज इन पन्नों को बंद कर दीजिए और नई परिस्थिति में भारत की राजनीति को जरा समझने की कोशिश कीजिए। क्यों 2024 को लेकर इस वक्त में मौजूदा सत्ताधारी राजनीतिक दल bjp बेफिक्र है? क्यों उसके नायक नरेंद्र मोदी जगह-जगह ठहाके लगाते रहते हैं? और एक लंबी फहरिस्त है विपक्ष की, जिसमें नेता जो हैं शायद विरासत को संभाले हुए अपने बाप दादा की राजनीति को आगे बढ़ाते हुए कहीं छत्रप के तौर पर और कहीं राष्ट्रीय राजनीति में कदम ताल कर रहे हैं, लेकिन उनके अनुकूल कोई परिस्थिति क्यों नहीं होती है? इन बातों को लेकर तीन चार परिस्थिति में भारत की राजनीतिक दल को बिल्कुल नए अंदाज में आज समझने की कोशिश कीजिए। एक राष्ट्रीय पार्टी कहती है हम हिंदूवादी पार्टी हैं, एक राष्ट्रीयवादी पार्टी कहती है हम सेकुलर पार्टी हैं, दूसरी पार्टियां कहती हैं कि दरअसल हम मुस्लिम तुष्टिकरण के साथ हैं, लेकिन हम मुस्लिमों के हक में नहीं खड़े हैं, हम तो चाहते हैं सबको ही बराबर रहे। तो हिंदूवादी पार्टी हुई, सेकुलरवादी पार्टी हुई और मुस्लिम तुष्टिकरण के साथ चलने वाली पार्टी हुई। इन तीनों परिस्थितियों के बीच भारतीय समाज के भीतर राजनीतिक तौर पर क्या किसी राजनीतिक दल ने अपनी पॉलिटिकल पार्टी के भीतर यह कोशिश की कि जो वह चाहता है जिन मुद्दों के आसरे समाज में लोगों में जागृति आ जाए, क्या उसके अपने राजनीतिक दल के भीतर कोई ऐसा प्रयोग उस दल के नेता ने किया क्या?
यह सवाल इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि लोकतंत्र सबको अगर बराबरी के हक देने का जिक्र करता है तो यह पार्टी के भीतर भी रहना चाहिए और वहां पर भी एक प्रतिस्पर्धा स्वस्थ होनी चाहिए। इस देश के कॉरपोरेट में दो कॉरपोरेट हैं या दस कॉरपोरेट हैं, हेल्दी उनके भीतर यानी स्वस्थ प्रतियोगिता है या नहीं है, लेकिन क्या पार्टियों के भीतर इससे हटकर सोच है? हमें लगता है कि आज एक एक पन्नों को इसलिए खोलिए क्योंकि हिंदूवादी पार्टी के नाम पर bjp तमाम दूसरी पॉलिटिकल पार्टी को जैसे ही कहती है कि यह मुस्लिम पार्टी है, मुस्लिम परस्त पार्टी है और सेकुलरिज्म के नाम पर हिंदुत्व को खत्म करना चाहती है, वैसे ही आपके जहन में कुछ सवाल इस देश की उस हिंदुत्व संस्कृति को लेकर पनपने शुरू हो जाएंगे जो जाहिर है हो सकता है अंधविश्वास से जुड़े हुए हों, हो सकता है अज्ञानता से जुड़े हुए हों, हो सकता है नासमझी से उभर रहे हों, या फिर हो सकता है उसके पीछे एक दिव्य ज्ञान भी हो। लेकिन राजनीतिक तौर पर लाभ किसे होगा, घाटा किसे होगा, जबकि उसके पक्ष में एक बड़ा वोटर चंक होता है। तो जैसे ही इस देश में कोई बाबा मान लीजिए खड़ा हो गया और उसका विरोध किसी पार्टी ने कर दिया, तो जाहिर है भक्तों के भीतर कौन से सवाल होंगे उस पॉलिटिकल पार्टी को लेकर। अगर यह सवाल उठेगा कि आपको यही चाहिए और आपको शिक्षा नहीं चाहिए, आपको स्वास्थ्य नहीं चाहिए, आपको महंगाई कम नहीं होनी चाहिए, आपके पास जिंदगी की तमाम सुविधाएं नहीं होनी चाहिए, तो उस परिस्थिति से निकलकर उस पॉलिटिकल पार्टी को अपने खांचे में, अपने इंफ्रास्ट्रक्चर के भीतर झांकना होगा। क्या वाकई इस देश की संसद और विधानसभा के कोई सरोकार इस देश के लोगों से हैं, जिस विधानसभा और लोकसभा में पहुंचने के लिए बड़ी जद्दोजहद हर राजनीतिक दल करता है, या कहें सिर्फ यही जद्दोजहद करता है कि किसी तरीके से विधानसभा में उसका बहुमत हो या लोकसभा में उसकी सत्ता आकर खड़ी हो जाए। इससे हटकर तो कोई राजनीति नहीं करती है। और अगर आप कार्बन कॉपी को निकाल दीजिएगा तो हर की लिखावट और हर परिस्थितियां कमोवेश आपको उस इंफ्रास्ट्रक्चर के नाम पर, बेरोजगारी के नाम पर, महंगाई के नाम पर एक ही दिखाई देगी। सिर्फ मोदी काल में एक नया सच उभरा कि दरअसल सत्ता की मोनोपोली ऊपर के टिप पॉइंट पर होती है, जहां एक व्यक्ति तानाशाह हो सकता है। उसके लिए लोकतांत्रिक स्थितियां मायने तभी रखती है जब वो सत्ता पर बना रहे या उसके अनुकूल ही तमाम लोग लकीरें खींचना शुरू कर दें। यानी तानाशाह की प्रवृत्ति भी पॉलिटिकल पार्टी के भीतर लोकतंत्र को तब जिंदा रखेगी जब आप उसे मान लें कि यही लीडर है, वहां पर प्रतिस्पर्धा नहीं होनी चाहिए। लेकिन उसकी राजनीतिक जीत अगर होती चली जा रही है तो कमोवेश यही स्थिति भारत के भीतर अलग-अलग सामाजिक सांस्कृतिक समुदायों के बीच जब झांकिएगा तो कुछ ऐसी ही परिस्थिति निकल कर आएगी। सवाल यह नहीं कि हिंदू और मुस्लिम आपस में एक दूसरे को देखकर असुरक्षित महसूस इसलिए करते हैं कि वह नफरत और घृणा के दायरे में राजनीति ले जाती है। राजनीति वह टूल है जिसके जरिए इस देश के तमाम तंत्र सक्रिय हो जाते हैं। उन तंत्र के भीतर में सुप्रीम कोर्ट भी है, यानी न्यायपालिका भी आती है, यानी विधायिका भी आती है, यानी नौकरशाहों की टीम भी आती है, तमाम इंस्टीट्यूशंस भी आते हैं, यानी फोर्थ स्टेट भी आता है जो मीडिया के तौर पर मौजूद है। और ये सारे तंत्र जब उसके अनुकूल सक्रिय होते हैं, राजनीति के अनुकूल, तो यह तंत्र भी देखते हैं कि राजनीति पलटेगी या नहीं पलटेगी, और अगर पलट रही है तो उनके भीतर कुछ सवाल खड़े होने लगते हैं। मसलन आप आज की तारीख में राजस्थान जाइएगा तो बड़ा सम्मान मिलता है सचिन पायलट को, तमाम जगहों पर, नौकरशाही हो या प्रशासन पुलिस हो, उसके अधिकारी ये मान रहे हैं कि आने वाले वक्त में ये शख्स राज्य का मुख्यमंत्री हो सकता है, तो कहीं ना कहीं उसके अनुकूल परिस्थितियां आपको दिखाई देने लगती है। और दूसरी तरफ ध्यान दीजिए तो कमलनाथ जैसे मध्य प्रदेश में कहते हैं हम कल आ जाएंगे, आठ महीने का इंतजार कीजिए, फिर आपसे जवाब लिया जाएगा, जवाब मांगा जाएगा, और जनता तालियां बजाती है। और उसके बाद जो पुलिस महकमा वहां का है वह सोचने लगता है क्या वाकई सत्ता पलट जाएगी। लेकिन राष्ट्रीय तौर को इस परिप्रेक्ष्य में जब देखना शुरू करेंगे तो आपके सामने दो तीन सवाल बहुत साफ होंगे। पहला सवाल होगा, राजनीतिक पार्टियां जो है वह अपने आप को किस रूप में चलाती है? क्या उसके भीतर भी एक ऐसा साम्राज्य है जो चंद ताकतवर लोगों के हाथ में सिमटा हुआ है? तो क्या पॉलिटिकल पार्टीज के भीतर भी कोई अंबानी अडानी है, या पॉलिटिकल पार्टी के भीतर भी कोई नेहरू की स्थिति को लाते हुए rahul gandhi और कहीं पूर्व दौर में, उस दौर में जब हेडगेवार और गुरु गोलवलकर का जिक्र होता था, उन परिस्थितियों से उठकर कोई मोदी मौजूद तो नहीं है? क्या इस मानसिकता में पॉलिटिकल पार्टीज तो नहीं चल रही है? यह सवाल आपके जहन में होगा। दूसरा सवाल आता है, इस देश की अर्थव्यवस्था ने जो डामाडोल परिस्थिति की है उससे लोग प्रभावित हर दिन हो रहे हैं, हर क्षण हो रहे हैं, लेकिन कोई उसे छूता क्यों नहीं है? और उसको लेकर सत्ता पलटने की परिस्थिति आंदोलन की शक्ल में क्यों नहीं आ पाती है? लोग बार-बार जिक्र करते हैं, देखिए अन्ना के दौर में करप्शन का जिक्र था, जन लोकपाल का जिक्र था, जनता के भीतर एक गुस्सा था और वो एक बदलाव के प्रतीक के तौर पर दिल्ली की सत्ता बदल गई, यकीनी तौर पर बदल गई। लेकिन क्या आज की तारीख में कोई चाहता है कि अन्ना का कोई दूसरा आंदोलन हो और कोई दूसरा केजरीवाल उसमें से निकल कर आए? नहीं चाहेगा। परिवर्तन के लिए आंदोलन, और आंदोलन भी राजनीतिक शिकंजे में फंसकर प्यादे के तौर पर कैसे आ गया, यह अन्ना के आंदोलन में देख लिया गया। उससे पहले चले जाइए, जब मंडल कमंडल का जिक्र हो रहा था, मंडल को लेकर जो आरक्षण की पूरी सोच थी मौजूदा वक्त में, जो उस वक्त जिक्र कर रहे थे, वो किस तरीके से फिसलते चले गए या राजनीतिक लाभ के लिए जनगणना की दिशा में बढ़े या उससे उनके भीतर का कोई इंफ्रास्ट्रक्चर बदला हो। यानी ओबीसी का जिक्र हो रहा है, लेकिन क्या ओबीसी को पूरी के पूरी जगह उस रूप में यादवों के समकक्ष उत्तर प्रदेश और बिहार में मिल पाती है आरजेडी और समाजवादी पार्टी में? या दलित आंदोलन को लेकर बात की शुरुआत की जाए तो क्या वाकई बीएसपी के भीतर जाटवों का प्रभाव सबसे ज्यादा नहीं है? तो ऐसी परिस्थिति में जब जिक्र होता है ब्राह्मणों का भी, जिक्र होता है कोकणस्थ ब्राह्मणों का भी, ऊंची जातियों का भी, आरएसएस का भी जिक्र होता है, तो एक लिहाज से जब आप इनके बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर को देखते हैं तो सब कोई एक सरीखा क्यों नजर आता है और एक सरीखे के दायरे में bjp को लाभ मिल क्यों जाता है और विपक्ष इसे ताड़ क्यों नहीं पाता है? और अगर नहीं ताड़ पाता है तो उसे यकीनी तौर पर 2029 तक का इंतजार तो अभी से करना शुरू कर देना होगा। ऐसा क्यों कर रहे हैं, इसके दो हिस्सों में बात करने की शुरुआत हम पॉलिटिकल पार्टी से करते हैं। सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी congress का आज हम जिक्र करते हैं। ध्यान दीजिए, congress ने आज जिक्र किया कि हम 26 तारीख से हाथ जोड़ो शुरू कर रहे हैं। इस वक्त जो भारत जोड़ो चल रहा है पदयात्रा, वह जम्मू में मौजूद है, जम्मू कश्मीर के हिस्से में आ चुकी है। जम्मू के भीतर दो विस्फोट होते हैं, कुछ देर के लिए पूरे मीडिया में वो छा जाता है, बहस मुहाइस में वही आकर टिक जाता है। उसके ठीक समानांतर एक बाबा निकल कर आते हैं, बाबा भी राष्ट्रीय मीडिया में छा जाते हैं और वो अपने तौर पर तंत्र मंत्र के जरिए जो भी प्रयोग कर रहे हैं, ये उनका अपना क्षेत्र है, छोड़िए उनको, राजनीति में मत लाइए थोड़ी देर के लिए। उस डेमोक्रेसी के उस पिलर्स को समझने की कोशिश कीजिए जिसके जरिए पॉलिटिकल पार्टीज मौजूदा वक्त में जो विपक्ष की कतार है वो हार क्यों रही है और सत्ता पक्ष में bjp जीत क्यों रही है। जैसे ही आप इस समाज को एजुकेट करने की दिशा में नहीं बढ़ेंगे, इस देश के भीतर में जो भी पॉलिटिकल पार्टीज है उसकी कमान जिन ऊपर के लोगों को होती है, उसमें अगर आप गिनिएगा तो किसी पॉलिटिकल पार्टी में दो लोग मिलेंगे जो सबसे पावरफुल होंगे और उसके बाद नंबर जो होगा सौवें के बाद आएगा नंबर। कुछ पॉलिटिकल पार्टीज में पांच होंगे, किसी में दस होंगे, लेकिन दस से ज्यादा आपको किसी पॉलिटिकल पार्टी में उससे ज्यादा नेताओं की कतार आपको दिखाई नहीं देगी। यानी विधानसभा और लोकसभा के सरोकार तो जनता से नहीं जुड़ रहे हैं, इन पॉलिटिकल पार्टीज के अपने सरोकार भी अपने ही लोगों से नहीं जुड़ पा रहे हैं। जो लोग उस पॉलिटिकल पार्टी को वोट देना चाहते हैं तो वो वोट देते हैं उनको जिताने के लिए या जिताकर लाभ पाने के लिए या जिताकर सामने वाले को हराकर खुश होने के लिए। इसी मानसिकता में चीजें चल रही हैं।
अब यहां पर हमने congress का जिक्र किया, इसलिए भी किया कि कोई जानता ही नहीं है क्या कि क्या वाकई हाथ जोड़ो को लेकर आज कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, कहीं तो दिखाया नहीं गया। आप कहेंगे भारत जोड़ो भी तो नहीं दिखाया जा रहा था। इस देश के भीतर में विपक्ष को जगह कहां दी जाती है? खम्माम में ही चार राज्यों के मुख्यमंत्री थे, छह बड़े नेता की मौजूदगी थी, लग रहा था विपक्ष में एक धड़ा खड़ा हो गया, लेकिन वो बातें फुस हो गई। दूसरी तरफ पदयात्रा जब अंतिम दिन आएगी तो पूरे विपक्ष को न्योता दिया गया, लेकिन उसको लेकर भी कोई बहस नहीं हुई। क्यों नहीं हुई और उसको लेकर कोई चिंता क्यों नहीं है? यहां तक कि सुप्रीम कोर्ट से जिस दिन निर्णय आया नोटबंदी को लेकर, उसको लेकर भी उसकी उम्र सिर्फ 24 घंटे रही, बात आई गई, खत्म हो गई, क्योंकि महसूस जनता अभी भी नहीं कर पा रही है कि दरअसल हमको लेकर जो सवाल तमाम पॉलिटिकल पार्टीज उठाती है उनके अपने इंफ्रास्ट्रक्चर के भीतर में वह सवाल कितने मायने रखते हैं। अब बात congress से शुरुआत करते हैं। आंध्र प्रदेश आपको कोई congress का नेता दिखाई देता है जो लीडर हो? केरल में नाम ले सके आप, तमिलनाडु में नाम ले सके आप, महाराष्ट्र में नाम ले सके आप। नाम लेने का मतलब है कि उसके नाम पर लड़ें या फिर चुनाव जीत जाए तो वो मुख्यमंत्री बन जाए। तो आंध्र प्रदेश, केरल, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, गुजरात कोई नेता नहीं मिलेगा। बिहार आपको कोई नाम जहन में नहीं आएगा। झारखंड कोई नाम जहन में नहीं आएगा। पंजाब कोई नाम जहन में नहीं आएगा। हरियाणा कोई नाम आपके जहन में नहीं आएगा। जम्मू कश्मीर कोई नाम आपके जहन में नहीं आएगा। उत्तराखंड रावत जी के बाद आपके जहन में कोई नाम नहीं आएगा। तो ये एक बड़े राज्यों की फहरिस्त है जहां पर नाम नजर आते हैं, उसको जरा देखिए। उत्तर प्रदेश, आप कहेंगे प्रियंका गांधी तो गई थी, तो प्रियंका गांधी से जब सवाल पूछा गया मुख्यमंत्री को लेकर, पहले दिन उन्होंने कहा मैं बनूंगी। 24 घंटे के भीतर उन्होंने कहा मैंने ऐसा नहीं कहा, मैं नहीं बनूंगी। कोई चेहरा आपको उत्तर प्रदेश में bjp के नेता के तौर पर, और जो दो राज्य हैं जहां पर प्रभाव है उन दो तीन राज्यों में अगर आप ध्यान दीजिए, कर्नाटक के भीतर में डी शिव कुमार और सिद्धारमैया congress के कद्दावर नेता आपस में लड़ रहे हैं। राजस्थान में अपने तौर पर सचिन पायलट और अशोक गहलोत आपस में लड़ रहे हैं। हाँ, छत्तीसगढ़ में बघेल साहब ने अपना कद बहुत बड़ा कर लिया है अपने गवर्नेंस के जरिए, अपनी राजनीतिक पहचान और राजनीतिक सक्रियता के जरिए। छत्तीसगढ़ को थोड़ा आपको अलग रखना होगा। और मध्य प्रदेश का जिक्र आते ही आप कमलनाथ का जिक्र करेंगे तो आपके सामने फिर दोबारा दिग्विजय सिंह आकर खड़े होंगे। हो सकता है कुछ और पुराने नेताओं का जिक्र होने लगे, ये तो नहीं होंगे, वो तो नहीं होंगे, लेकिन जब हम इन नेताओं का जिनका भी नाम लिया, ये कौन सी पीढ़ी के नेता हैं और युवा पीढ़ी मौजूदा वक्त में इनको अपने साथ कैसे खड़ा करेगी?
ये मुश्किल सवाल आ गया पहला आपके सामने congress को लेकर ही। और rahul gandhi जिस उम्र और जिस युवा खून के साथ लगातार चलना चाह रहे हैं, तो congress उसके पीछे हांफते हुए राज्य दर राज्य अपने बुजुर्ग नेताओं को छोड़ती है सीमा पर, और फिर दूसरे राज्य के बुजुर्ग सीमा से अपने हाथ थाम के निकल जाती है, फिर अगला राज्य आता है, फिर वहां निकल जाती है। लेकिन आपको ऐसे चेहरे एक दर्जन राज्यों में नहीं मिले जिनके आश्रय चुनाव लड़ा जाए या फिर जिन्हें मुख्यमंत्री बनाने का जिक्र खुले तौर पर congress कर दे नहीं कर सकती है। इसके ठीक समानांतर आइए, अगर आप जिक्र करेंगे अखिलेश यादव विरासत को संभाले हुए हैं, तेजस्वी यादव विरासत को संभाले हुए हैं, हेमंत सोरेन विरासत को संभाले हुए हैं, यानी बिहार झारखंड के भीतर का सच क्या है? क्या इस पीढ़ी से लड़ा जाएगा उस हिंदूवादी पार्टी को लेकर जहां पर सवाल विचारधारा का भी है, गवर्नेंस का भी है, लीडर का भी है और एक कैडर का भी है? तो कैसे लड़ेंगे आप और लड़ने की तैयारी आपकी क्या होगी? आप कहेंगे नहीं सिर्फ बिहार में जीत जाएं, हेमंत सोरेन कहेंगे सिर्फ झारखंड में कुछ सीटें आ जाएं, तो इसका मतलब है कि आप अपने जेब और अपनी पेट को देख रहे हैं। जेब और पेट से मतलब वो छोटा सा ऑर्गेनाइजेशन उस पॉलिटिकल पार्टी का जिसके भीतर चंद नेता और चंद नेताओं की बानगी यह है कि उनकी अपनी स्थिति पांच सितारा के अनुकूल रहे, बाकी चीजों से कोई मतलब नहीं, और बार्गेनिंग का लेवल यही है वो। इसीलिए विपक्ष एकजुट नहीं है, सबको अपनी बार्गेनिंग पावर चाहिए। तो कोई खम्माम में नजर आया तो कोई कश्मीर में नजर आएगा। बटी हुई परिस्थिति के बीच नीतीश कुमार भी निकले, लेकिन उनको दिल्ली में ही तरजीह नहीं दे गई, congress के दरवाजे से ही उनको लौटा दिया गया, नहीं नहीं आपके साथ नहीं चल सकते हैं। अब इन परिस्थिति में अगर पॉलिटिकल पार्टीज की ये स्थिति है तो कुछ कदम आगे बढ़ाइए, आप महाराष्ट्र चलिए। उद्धव ठाकरे, उनके भी बेटे आ गए, आदित्य ठाकरे, क्या ये राजनीतिक तौर पर bjp को साधने की ताकत रखते हैं? इम्पॉसिबल है। सुप्रिया सुले जो कि शरद पवार की बेटी है, क्या उनमें वो समझ और वो ताकत है? आप मानते हैं क्या राजनीतिक तौर पर, या चला आ रहा वोट बैंक जो एक वक्त शुगर लॉबी के जरिए निकला, एक वक्त congress को तोड़ के निकला, इसको सहेजने और इसको जरिए अपनी राजनीति को साधने से आगे बात बढ़ कहां रही है? और अगर नहीं बढ़ रही है तो हमको लगता है दक्षिण में भी चले जाइए। स्टालिन जिस राजनीति को चला रहे हैं, क्या वो राष्ट्रीय तौर पर चीजों को प्रभावित कर पाएगी? अगर नहीं कर पाएगी तो ये पूरी लंबी फहरिस्त जिसका हम जिक्र कर रहे हैं, ये चार बातों से खुले तौर पर चूक रही है। इस पूरी फहरिस्त में आपको कोई लीडर आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा जिसके सरोकार जनता के साथ हो, जो अपनी पॉलिटिकल पार्टी के भीतर की डेमोक्रेसी और वहां के अनुशासन को एक साथ चलाने की स्थिति में हो और अपनी पार्टी के भीतर भी तो वो कम से कम स्टेट्समैन के तौर पर मौजूद हो। तीसरा सवाल, जिस विचारधारा को bjp लेकर चल रही है उसी विचारधारा की जमी को और पुख्ता करने के लिए उन्हीं के मैदान में आकर खेलने की धारा कौन सी राजनीति साध पाएगी और आप हमेशा उसे ही मजबूत करते चलेंगे, आप यहां भी पिछड़ेंगे। और इस पूरी प्रक्रिया के साथ साथ जो एक पॉलिटिकल पार्टी को चलाने की जरूरतें होती हैं, वो जरूरतें जब आपको चुनाव जीतने के बाद भी आती है तो क्या पूरी पार्टी चलती है या उस पार्टी को संभाले हुए परिवार के चंद सदस्य संभालते हैं? कौन सी स्थिति है ये? तो आप कैसे लड़ पाएंगे? और अगर चंद सदस्य नहीं तो कुछ और होंगे एक दो, मसलन दिल्ली का ही जिक्र कर लीजिएगा तो आप दो तीन नेता के बाद नाम नहीं जानते होंगे। हम आपसे कहेंगे केजरीवाल, आप कहेंगे हम मनीष सिसोदिया, तीसरा नाम आपको गड़बड़ी आने लगेगी तो आपको मान नजर आएंगे, पंजाब के मुख्यमंत्री बन गए या राघव चड्ढा नाम आएंगे, हो सकता है संजय सिंह आपके जहन में, उसके बाद आप शून्यता में समा जाएंगे। जब दिल्ली जैसी छोटी जगह, केंद्र शासित राज्य जहां पर सारे पावर तक नहीं है, वहां पर पॉलिटिकल पार्टी चलाने के लिए भी एक छत्र नेता को ताकत चाहिए, तो राज्यों की ताकत तो और ज्यादा होती है। वहां पर भी नेताओं की फहरिस्त में हम आपसे जिक्र कर दें, नीतीश कुमार, एक दो नाम जो उनके अगल बगल रहते, उसके बाद आप हाफने लगेंगे। हम कहेंगे तेजस्वी यादव, आपकी सांसें फूल जाएंगी। हम कहेंगे अखिलेश यादव, फिर परेशानी का सवाल, परिवार से बाहर निकले तो कहां जाएं, किसका नाम ले लें। हम सुप्रिया सुले कहेंगे, फिर मुश्किल आपको एनसीपी को लेकर। इवन शिवसेना में उद्धव और आदित्य के बाद आपके पास नाम लेने का कोई नहीं बचेगा। तो क्या एक बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर और बेसिक विजन जो इस देश को देने की सोच उन मुद्दों से जुड़ती है जो साइंटिफिक तरीके से डेमोक्रेटिक एस्पेक्ट में महत्वपूर्ण है, तो जब आप अपनी पॉलिटिकल पार्टी के भीतर ही उन परिस्थिति को लेकर जीने को तैयार नहीं है, तो कौन ध्यान देगा इस देश के भीतर में कि हम लोग किसान और मजदूर तो दूर की बात है, ये देश उलझ गया है खाद की सब्सिडी तक में। आप कल्पना कर रहे हैं खाद की सब्सिडी जो कि 2019 में सत्तर हजार करोड़ थी, वह 2023 में बढ़कर दो लाख चालीस हजार करोड़ हो जाएगी। आप कल्पना कर रहे हैं कि सिस्टम कैसे फेल है, इकोनॉमी कैसे फेल है। क्या आप जानते हैं मिडिल क्लास की स्थिति क्या होने वाली है? मिडिल क्लास को लेकर बहुत साफ तौर पर है कि जो अपर क्लास थी उसके पास तो उसका व्यवसाय बढ़ रहा था, कर्ज का भुगतान भी महामारी के दौर में सरकार ने कर दिया। उस दौर में बैंक ने भी जो बैंक बैड लोन्स थे और बैंक लोन्स जो थे उसको राइट ऑफ करने की दिशा में ले आए, यानी बैंक और बड़े कारोबार आगे बढ़े, लेकिन छोटे मध्यम वर्ग की स्थिति क्या हुई? एमएसएमई डगमगाया, रोजगार चले गए, नौकरियां नहीं, पीएफ से पैसा, तमाम स्थितियों से नाजुक होते होते लोअर मिडिल क्लास अब इसी स्थिति है कि कहीं वो गरीब तो नहीं हो जाएगा। तो क्या इन परिस्थिति को जीते वक्त एक पॉलिटिकल पार्टी को हम लोग देखें या नहीं देखें? और किसी पॉलिटिकल पार्टी को खड़ा करने के लिए जो चार तत्व चाहिए उसमें एक विचारधारा भी है, लेकिन कौन सी विचारधारा किसके पास है? जब उस विचारधारा को लागू कराने का सवाल एक ही पॉलिटिकल पार्टी में जिसकी विचारधारा, वह आपको फेल नजर आए।
जब आप यह सोचें कि कैडर और नेता एक सरीखा होना चाहिए, वहाँ आप फेल नजर आए। जहाँ आपको यह महसूस हो कि संगठन पैसे से चलता है, लेकिन जब पैसा आ जाए तो चंद नेताओं में सिमट जाए। लीडरशिप को लेकर आपके भीतर सवाल हो कि यही आठ दस तो हैं, बाकी तो कोई है नहीं, बाकी सबके पास तो मजबूरी है क्योंकि हमने चीजों को बांटा हुआ है। तो जब इन परिस्थितियों में ये उलझे हुए हैं तो दूसरी तरफ खुद को हिंदूवादी पार्टी कहते हुए तमाम एस्पेक्ट में हर राजनीतिक दल को कोई खारिज करता चला जाए, उसकी भी जरूरत नहीं है। समाज के भीतर से ही ऐसी चीजें निकल आएंगी जो सांप बिच्छू भी नचाए, डुगडुगी भी बचाए, हर हर महादेव के नारे भी लगे। इन परिस्थितियों के भीतर भारत की राजनीति नहीं है, ये भारत की सामाजिक और सांस्कृतिक समझ है ये। और इस सांस्कृतिक और सामाजिक समझ के सामने वह राजनीति दरअसल घृणा के पात्र में तब्दील होती चली जा रही है, जिस राजनीति को साधते हुए इस देश में सत्ता संभालना और देश को संभालने का नेता जिक्र करते हैं। यह एक दूरी है। तो ऐसे में सवाल सबसे बड़ा यही है कि जब आप 2024 के मैदान में जा रहे हैं तो आप निशाना किसे किस रूप में बनाते हैं और वह आपके भीतर कैसे इंप्लीमेंट हो रहा है, यह नजर हर किसी की है। और इससे हटकर अगर कोई खामोशी बरत ले, यानी इस देश की तमाम राजनीतिक पॉलिटिकल पार्टीज एक क्षण के लिए मान लीजिए खामोश हो गई, उसके बाद जिक्र एक ही पार्टी का होगा, उसी पार्टी को लेकर सवाल होंगे, उसी पार्टी को लेकर जवाब दिए जाएंगे। वह पार्टी को जवाब देना होगा, उस पार्टी को अपने आप से सवाल करना होगा। तो ये होता है जनता और सत्ता के बीच की लड़ाई, जिस जनता और सत्ता के बीच की लड़ाई में सबसे बड़ी रुकावट मौजूदा वक्त में कहीं विपक्ष ही तो नहीं है। यह सवाल सोचिए जरूर। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।